आपके पास दो अच्छर वाले और किसी बच्चे के पास तीन अच्छर वाले सब्द का एक टीलम है आपको मालूम है ना इसको किस तरीके से पढ़ना है आपको हाँ स्क्रॉल करकर के जो में आपका यह वाला चीज है ना यह वाली उपर वाली इसको क्या करना है आपको नीच पहले स्टार्टिंग करेंगे यशिका से यशिका बताओ थोड़ा जोड़ से बोलो बेटा है ना वेरे गुड़ भूमी आप पढ़ो बेटा आपके पास तीन वाले थोड़ा तेज पढ़ो लाइब पढ़ो लाइब पढ़ो एकरा पढ़ो थोड़ा तेज पढ़ो है ना वेरे गुड़ पढ़ो लाइब बेटा लाइब कहा है थोड़ा तेज पड़ो वेरी गुड रहा दिका अब आप लोगों को सब्द पढ़ने आ गए ना अब अपने लिए खुद के लिए क्लैपिंग करो